Welcome my YouTube channel byasnarayan mishra। आज हम डिस्कस कर रहे हैं NET/SET से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। physics का एक चैप्टर है Thermodynamics. Thermodynamics से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उसको आप लोग डीपली स्टडी करें। क्वेश्चन, क्वेश्चन फर्स्ट है chemical potential for photon. Photon के लिए केमिकल पोटेंशियल क्या होता है? तो पहले हम देखेंगे केमिकल पोटेंशियल क्या है। तो केमिकल पोटेंशियल जो है ये फ्लो ऑफ पार्टिकल को रिप्रेजेंट करता है। हाई, जहाँ पर पार्टिकल की डेंसिटी हाई होगी वहाँ से पार्टिकल उस जगह फ्लो करेगा जहाँ पे डेंसिटी कम होगी। तो फ्लो ऑफ पार्टिकल को हम केमिकल पोटेंशियल कहते हैं। फोटान के लिए केमिकल पोटेंशियल क्या हो सकता है? तो आप जानते हैं कि फोटान जहाँ होते हैं वो इक्वल क्वांटिटी में होते हैं, कम अधिक होने का, का कोई प्रश्न ही नहीं है। इसलिए जब इक्वल पार्ट में होंगे तो एक जगह से दूसरी जगह तक पार्टिकल मूव नहीं करेंगे। इसके कारण फोटान के लिए केमिकल पोटेंशियल की वैल्यू जीरो होती है। सेकंड क्वेश्चन है क्लासिकल पार्टीशन फंक्शन हमें क्या देता है? पार्टीशन फंक्शन ये बताता है कि कोई भी पार्टिकल किस एनर्जी लेवल में डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है, ये बताता है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि जितने सारे सिस्टम के स्टेट्स का सम बताएगा। स्टेट मतलब पार्टिकल का एक एनर्जी लेवल होगा और उस एनर्जी लेवल कारण किसी वो फिक्स पोजीशन पे होगा, उस फिक्स पोजीशन को हम स्टेट बोलेंगे। क्योंकि बहुत सारे पार्टिकल होंगे तो जो पार्टीशन फंक्शन है वो सभी पार्टिकल के एनर्जी स्टेट का सम एक्सप्लेन करता है। अब रिवर्सिबल साइकिल में D Q upon D T की वैल्यू क्या है? D Q upon D T को हम बोलते हैं एंट्रोपी। रिवर्सिबल साइकिल का मतलब होता है जैसे इस कंडीशन से जा करके हम यहाँ पर आए गए और फिर इसी तरह से हम इसको अगर लौट रहे हैं तो जिस कं-, जहाँ से हम चले वहीं पे आए और लौटे, एक बार इस कंडीशन इस डायरेक्शन पे और एक बार इस डायरेक्शन पे, तो अगर वो वैल्यू सेम है तो उसे बोलते हैं रिवर्सिबल। तो रिवर्सिबल साइकिल में D Q upon D T entropy की वैल्यू कितनी होती है? तो एंट्रोपी की वैल्यू होती है रिवर्सिबल साइकिल में जीरो। नेक्स्ट क्वेश्चन है साइक्लिक प्रोसेस में D Q upon D T की वैल्यू क्या होती है? तो जैसे हमने अभी डिस्कस किया D Q upon D T ये एंट्रोपी का फार्मूला होता है। अब साइक्लिक प्रोसेस दो प्रकार का होता है, एक रिवर्सिबल साइकिल और एक होता है इरिवर्सिबल साइकिल। इरिवर्सिबल साइकिल का मतलब होता है कि जिस पाथ से हम जाते हैं हम उसी पाथ से लौट नहीं सकते, इसे बोलते हैं इरिवर्सिबल साइकिल। इरिवर्सिबल साइकिल में जो एंट्रोपी है वो इंक्रीज होगा, मतलब वो पॉजिटिव होगा, और रिवर्सिबल साइकिल में जो एंट्रोपी है वो जीरो होगा। चूंकि हम साइक्लिक प्रोसेस की बात कर रहे हैं तो इसमें रिवर्सिबल भी हो सकता है और इरिवर्सिबल भी हो सकता है, इसलिए D Q upon D T की वैल्यू क्या होगी, ऑलवेज पॉजिटिव होगी।
ऑलवेज पॉजिटिव होगी, मतलब इसकी वैल्यू इंक्रीज भी हो सकती है। अब जीरो, जीरो को हम पॉजिटिव भी ले सकते, पॉजिटिव में भी काउंट कर सकते हैं और निगेटिव में भी काउंट कर सकते हैं, पर चूंकि वैल्यू इसकी जीरो भी हो सकती है, पॉजिटिव भी हो सकती है, तो इसको हमने लिख दिया पॉजिटिव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोसान का जो स्पिन है वो किसके इक्वल होता है? तो बोसान का जो स्पिन होता है वो इंटीजर होता है, क्योंकि बोसान का स्पिन या तो वन होगा या तो टू होगा या तो थ्री होगा। जैसे फोटान का जो स्पिन है वन होता है, ग्रेविटान का स्पिन टू होता है। एक चार्ज इन्वर्शन में फोटान का जो स्पिन है वो माइनस वन होता है। तो चूंकि चार्ज का चार्ज इन्वर्सन में फोटान का स्पिन माइनस वन भी होता है, इसलिए इसको इंटीजर लिखी गया, लिखा गया है कि बोसान का जो स्पिन है वो कैसा होता है, इंटीजर होता है। कुछ बोसान्स होते हैं जिनके स्पिन्स जो है माइनस भी होते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, फॉर एनी प्रोसेस यूनिवर्स की एंट्रोपी में चेंज क्या होगा? कोई भी प्रोसेस हो सकता है, adiabatic process, cyclic process, isothermal process, कोई भी प्रोसेस, आइको, आइकोरिक प्रोसेस, कोई भी प्रोसेस हो सकता है, उसमें यूनिवर्स की एंट्रोपी क्या होगी? तो चूंकि इसमें रिवर्सिबल साइक्लिक भी प्रोसेस हो सकता है और इरिवर्सिबल साइक्लिक भी हो सकता है, एडियाबैटिक भी हो सकता है, आइसोथर्मल भी हो सकता है, इसलिए किसी भी प्रोसेस की बात हो रही है तो किसी भी प्रोसेस के लिए जो यूनिवर्स की एंट्रोपी है वो या तो पॉजिटिव होगी या तो जीरो होगी। यहाँ पर हमने दो तीन क्वेश्चन बिल्कुल इस तरह से सिमिलर, देखने में सिमिलर लगते हैं लेकिन उनमें माइनर डिफरेंस होता है, उसको हमने एक्सप्लेन किया है। इसको आप लोग विशेष रूप से ध्यान रखें क्योंकि माइनर डिफरेंस है, नॉर्मली ये आइडेंटिफाई नहीं हो पाता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फर्मी डिराक स्टेटिक्स में फेज स्पेस का वॉल्यूम क्या होता है? तो फेज स्पेस को हम जानते हैं कि पोजीशन और मोमेंटम के फॉर्म में उसको हम एक्सप्लेन करते हैं। पोजीशन के थ्री कोऑर्डिनेट होते हैं और मोमेंटम के थ्री कोऑर्डिनेट होते हैं और उसको हम एच से रिप्रेजेंट करते हैं। तो इस तरह से फेज स्पेस का जो वॉल्यूम है वो कितना होता है, एच क्यूब। अगर एन पार्टिकल है तो इसको एच की पावर थ्री एन लिखा जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन फिर एंट्रोपी का आ गया। एट हाई टेम्परेचर अगर स्पिन की वैल्यू हाफ है तो एंट्रोपी कितना होगा? अगर स्पिन हाफ है इसका मतलब वो फर्मियांस है और उसके लिए एंट्रोपी की वैल्यू क्या हो सकती है? तो हम जानते हैं कि जो उसका डिजनरेसी होता है वो होता है टू एस प्लस वन। अब हाफ हाफ स्पिन है तो इसको हम लिख सकते हैं two into one upon two plus one, two से टू कैंसिल हो गया तो कितना बचा, टू बचा। तो इस तरह से इसका हो जाएगा एन के लॉग टू, क्योंकि जो एंट्रॉपी का फार्मूला होता है एस इक्वल टू होता है एन के लॉग ओमेगा। ये ओमेगा क्या है, नंबर ऑफ वेज, उसको डीजनरेसी नंबर ऑफ वेज। तो चूंकि यहां पर ये जो है ये नंबर ऑफ वेज को रिप्रेजेंट करेगा, इसकी वैल्यू होगी टू, इसलिए ये हो गया एन के लॉग टू। अब अगर स्पिन हाफ की जगह वन होता, बोसॉन होता, तो यहाँ एस इक्वल टू हम वन कर देते, यहाँ एस इक्वल टू वन कर देते तो ये हो जाता वन, तो ये हो जाता आपका थ्री। तो इसके केस में हो जाता एन के लॉग थ्री हो जाता। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है माइक्रो माइक्रो कैनोनिकल के लिए लिवलीज थ्योरम क्या होता है। तो कैनोनिकल क्या होता है इसके लिए हमें समझना है इंसेंबल। इंसेंबल क्या है, एक, एक well defined group of particle है। पार्टिकल के एक वेल डिफाइंड ग्रुप है जो सेम प्रॉपर्टी के होता है। ये तीन प्रकार के होते हैं, कैनोनिकल, मैक्रो कैनोनिकल और ग्रांड कैनोनिकल। ग्रांड कैनोनिकल को हम ओपन सिस्टम बोलते हैं, माइक्रो कैनोनिकल को आइसोलेटेड सिस्टम बोलते हैं और कैनोनिकल को हम क्लोज सिस्टम बोलते हैं। माइक्रो कैनोनिकल में एनर्जी का और नंबर ऑफ पार्टिकल का मतलब डेंसिटी का एक्सचेंज नहीं होता। ग्रांड कैनोनिकल में एनर्जी का और डेंसिटी का एक्सचेंज हो जाता है। कैनोनिकल में ओनली एनर्जी का एक्सचेंज होता है, डेंसिटी अर्थात नंबर ऑफ पार्टिकल का एक्सचेंज नहीं होता। क्योंकि माइक्रो कैनोनिकल में हम अभी बता चुके हैं कि एनर्जी का और डेंसिटी का चेंज नहीं होता माइक्रो कैनोनिकल में, इसलिए लिवली जब चेंज नहीं होगा तो अगर डेंसिटी रो है तो टाइम के रिस्पेक्ट में चेंज नहीं होगा, इसका मतलब इस हो जाएगा d rho upon d t equal to zero. क्योंकि माइक्रो कैनोनिकल में डेंसिटी चेंज होता नहीं टाइम के रिस्पेक्ट में, रो है यहाँ पे क्या है आपका डेंसिटी, तो d d rho upon d t equal to zero. अब इसी से बिल्कुल मिलता जुलता एक और क्वेश्चन है, बिल्कुल जो कंफ्यूज करता है स्टूडेंट्स को। नेक्स्ट क्वेश्चन है del rho upon del t plus rho h equal to zero. ये किसका इक्वेशन है? तो ये जो रो एच है ये जो है ये पॉइसन ब्रैकेट है, ये पॉइसन ब्रैकेट है, रो एच पॉइसन ब्रैकेट है। अब एक्चुअल में जो इसका ओरिजिनल जो फार्मूला होता है वो होता है del rho upon del t plus Rho H equal to d rho upon, sorry, d rho upon d T. अब यहाँ पे देख सकते हैं कि जो ये d rho upon d T है, इसका मतलब है जो डेंसिटी है वो टाइम पर, टाइम के अकॉर्डिंग चेंज होता है। और ये जो del rho upon del T है, ये ये एक्सप्लेन करता है कि जो हैमिल्टोनियन है वो टाइम से फ्री है। तो चूंकि लिवलीज थ्योरम में डेंसिटी टाइम पे डिपेंड नहीं करता, चूंकि कांस्टेंट होता है, इसलिए इसकी वैल्यू जीरो हो जाती है। और जब ये वैल्यू जीरो हो जाएगी तो आपका इक्वेशन क्या बचेगा, यही इक्वेशन बचेगा, ये इक्वेशन बचेगा। तो इस पूरा इक्वेशन ये है, लेकिन लिवलीज थ्योरम का पूरा इक्वेशन इतना दिया हुआ है। लेकिन माइक्रो कैनोनिकल में जब इसकी वैल्यू जीरो हो जाएगी तो क्या बचेगा, del rho upon del T plus यहाँ रो होगा, sorry rho H. Rho H क्या है, ये पॉइसन ब्रैकेट है हैमिल्टोनियन के साथ। तो ये इक्वेशन हो जाएगा आपका, इसे बोलेंगे इक्वेशन ऑफ लिवलीज थ्योरम। ये हो जाएगा आपका इक्वेशन ऑफ लिवलीज थ्योरम। तो क्वेश्चन नंबर जो आपका नाइन है और क्वेश्चन नंबर जो टेन है, इसमें माइनर डिफरेंस है, शायद आप समझ गए होंगे। इसके बाद भी अगर कोई प्रॉब्लम होगी तो आप कमेंट बॉक्स के थ्रू बता सकते हैं, तो इसको हम एक्सप्लेन कर देंगे। कोई प्रॉब्लम होगा आप इसको अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर करें, लाइक करें, कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट करें। Thank you very much.